तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?
नमस्कार मित्रों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का ऐलान कर दिया गया है। हम बहुत खुश हैं क्योंकि चौंतीस सालों के बाद भारत को राष्ट्रीय शिक्षा नीति मिली है। हमारे लिए वो भी एक आनंद का विषय है कि बहुत आला दर्जे के पूरे भारतवर्ष में से अच्छे से अच्छे एक्सपर्ट्स को बिठा के एक ड्राफ्ट तैयार किया गया, जिसमें कल का, आज का और आने वाली कल का बहुत अच्छी तरह से आकलन भी किया गया। ऐसा बताया जाता है कि मोर देन दो लाख से ज़्यादा सूचनों को भी उसमें ध्यान में लिया गया है। ये सब बातें जो सुन रहे हैं वो हमें बहुत ही संतुष्ट करने वाली है। जब से ये शिक्षा नीति की घोषणा हुई है, कोई ना कोई उनका विश्लेषण कर रहा है अपनी तरह से। ज़्यादातर लोगों ने बड़ी-बड़ी बातों के लेकर अपने आप का मत रखा है और अभी जो पूरे भारतवर्ष में एक ट्रेंड चल रहा है, जहां आपको जो भी छोटा सा अच्छा हो उनको बड़ा सा अच्छा कह के बात करनी है, ये भी हम उसमें देख रहे हैं। मैं आपके साथ राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो शून्य दो शून्य के बारे में थोड़ी बातें करने वाला हूँ। ये बताना ज़रूरी बनेगा कि मेरे जीवन में से 40 साल मैंने शिक्षा में गुजारे हैं और मेरा अनुभव का स्पान KG to PhD रहा है।
मैं अनेक आयाम पे काम कर चुका हूँ और अभी भी कर रहा हूँ और बैंक की परमानेंट नौकरी में से रिज़ाइन करने के बाद मैं शिक्षक हुआ हूँ। इसलिए मेरा एक निजी लगाव रहा है शिक्षा से, इसलिए ये बात कर रहा हूँ। I am not here to criticize anything. At the same time I am not here to unnecessarily praise any points. I can see number of good things. बहुत सारे पहलू है उनको स्पर्श किया है नीति ने, इसीलिए वो अच्छी बात मैं पहले बोलना चाहूँगा। जो कंसल्टेशन की बात बताई रही है वो भी हुआ है, नहीं हुआ ऐसा नहीं है, लेकिन दो लाख वाली जो बात है उसमें से कितने सजेशंस को कंसिडरेशन में लिया गया है वो जानना हमारे लिए आवश्यक रहेगा। मैंने भी कई सुझाव कई स्तर पर रखे थे, लेकिन मैंने ऐसी कोई बातें फाइनल ड्राफ्ट में नहीं पाई है जो बृहद तौर पर बताई गई थी कि जो हमारे लिए ये ड्राफ्ट में उसका कोई बदलाव किया गया है। ठीक है, वो अहमियत की बात नहीं है। हम एक के बाद एक पहलू को छोटे-छोटे वीडियो में यहाँ चर्चा करेंगे। ये एक डिस्कशन है, विवेचन नहीं है। जो लिखा गया है, जो बताया गया है, उनको जरा गौर से देखना है और उनके बारे में हमको जो लगा है वो आपके सामने रखना है। आज का पहला मुद्दा हम रखना चाहेंगे जो भारतवर्ष में अभी थोड़ा सा उत्पात मचाने का शुरू कर रहा है, वो है प्राथमिक शिक्षा को मातृभाषा के माध्यम से देने का बहुत अच्छा सा सुझाव ये इस नीति में है। I would definitely like to congratulate our government for this thinking, क्योंकि पूरे विश्व में ये सिद्ध हो चुका है, उनके प्रमाण है, उनकी प्रतीति है कि जो बच्चा मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षण पाता है उनके लिए आगे का अभ्यास बहुत ही सरल कोई भी भाषा में हो जाता है।
हमारा एक हमेशा के लिए चिंता का विषय रहा है कि हमारी मातृभाषाएँ दिन ब दिन घिसी पीटी होती जा रही है। नई जनरेशन मातृभाषा के शब्दों को पहचानने से मुँह मोड़ रही है। कारण यह है कि हमने पूरे विश्व में एक ही देश ने ऐसा किया है जिनका बहुत ही गहरा लगाव अंग्रेजी से है। समझ लीजिए, हम अंग्रेजी का विरोध करने की बात नहीं करेंगे, वो एक मिनट के बाद आपको स्पष्ट हो जाएगा। मातृभाषा में शिक्षा होनी ही चाहिए, ये बात को पूरी दृढ़ता से रखने के साथ मेरी चिंता मैं व्यक्त करना चाहता हूँ कि पॉलिसी में बताया गया है कि पांचवी कक्षा तक का पूरा अभ्यास मातृभाषा में होना चाहिए। मैं आपका ध्यान आकर्षित करूँ, पॉलिसी में होगा ऐसा नहीं लिखा है, होना चाहिए ऐसा लिखा है। यहाँ एक बात अच्छी जो लगती है वो मैंने बताई, लेकिन जहाँ तक प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन का सवाल है, ये दिक्कत वाली बात बनने बनने वाली है। क्यों ऐसा होगा? जो ट्रांसफरेबल जॉब में है, जो कॉरपोरेट्स में है, जो बड़े बड़े लोग हैं, उनके बच्चे, मानो मैं गुजरात से हूँ और मेरा बच्चा स्टैंडर्ड दो तक गुजरात में जन्मा और वहाँ ही पढ़ा, गुजराती माध्यम से सब कुछ सीख रहा है, और अब मेरा ट्रांसफ़र, मेरा तबादला वेस्ट बंगाल में हो रहा है। ये तो बहुत समझ वाली बात है कि मेरा फैमिली भी मेरे साथ रहेगा, तो वहाँ मेरा बच्चा तीसरा, चौथा और पांचवी कक्षा का अभ्यास कौन सी भाषा में करेगा, कैसे करेगा, वो बच्चे का क्या होगा? छोटी बात है, इतना ही सोचना है और इसका हल हम कैसे निकालेंगे ये भी हमें सोचना है। और इससे जुड़ी एक दूसरी बात है, आज भारतवर्ष में more than seventy percent of the school students are with the English medium, directly और इनडायरेक्टली। जो स्कूल सभी चल रही है इंग्लिश मीडियम की, हमने ही एस्टैब्लिश होने दिया है आज तक। आज तक मीन्स स्वतंत्रता से लेकर दो ज़ीरो दो ज़ीरो तक जो एस्टैब्लिशमेंट हुआ है, उनको हम कैसे कंपेल करेंगे कि वो पांचवी कक्षा तक सिर्फ मातृभाषा में अपना अध्यापन अध्ययन करवाएँ।
यदि ये मुद्दे का हमें कोई सुझाव राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मिलता तो हम मानते हैं कि कोई ऐसा प्रश्न उठाने की बात आज नहीं आती। हालाँकि हुआ है ये कि नीति डिक्लेयर होने के तीन दिन में एमएचआरडी मिनिस्टर को एक ऐसा स्टेटमेंट करना पड़ा है, जहाँ उन्होंने बताया कि हम कोई भारतीय पर कोई भाषा थोप देना नहीं चाहते हैं। ये स्टेटमेंट भी बता रहा है कि हमारा मातृभाषा के बारे में रास्ता इतना आसान नहीं है। मिलेंगे फिर बन। You can post your feedback और the comments. Thank you very much from Bhadrayu Vachhrajani, Gujarat. नमस्कार।
तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?